हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और आप लोग का पढ़ाई भी बहुत बढ़िया चल रहा होगा, क्योंकि संस्कृत का विश्व युद्ध जो है शुरू हो चुका है, संस्कृत का महायुद्ध। तो आप लोग मेरे साथ बने रहें, मैं संस्कृत का पूरा डिटेल में सलूशन दूंगा। आपको सिर्फ वीडियो देखना है, वीडियो देखने के बाद एक भी क्वेश्चन छूट जाए तो हमें कमेंट कर देना। चलिए आज मैं संस्कृत का दूसरा चैप्टर पाटलिपुत्र वैभवम का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको लेकर आया हूँ। इससे पहले चैप्टर वन का पूरा वीडियो समाप्त कर चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से सभी वीडियो को आप देख सकते हैं। चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट किया जाए पहला नंबर क्वेश्चन से। क्वेश्चन फर्स्ट क्या है, देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है, कुटनिमतम काव्य के कवि कौन है? ऑप्शन है राजशेखर, दूसरा है दामोदर गुप्त, तीसरा है विशाख दत्त और चौथा ऑप्शन है कालिदास। तो कुटनिमतम काव्य के जो लेखक हैं दामोदर गुप्त महोदय जी हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ से मेरा बी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन number two, question number दूसरा है, पटना का इतिहास कितना पुराना है? तो पटना का जो इतिहास है लगभग 2500 वर्ष पुराना है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ से मेरा ए हो जाएगा राइट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री, बहुत ही आसान आसान क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन क्या है, देखिए यूनान का राजदूत कौन था? ऑप्शन में आपको दिखाते हैं, ऑप्शन देख लीजिए और इसमें जो राइट आंसर होगा यूनान का जो राजदूत था मेगास्थनीज थे। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर चार, चौथा प्रश्न क्या है? तो चौथा प्रश्न है राजशेखर की रचना कौन सी है? तो राजशेखर की जो रचना है काव्य मीमांसा है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए अगला question, question number five, question number five क्या है? क्वेश्चन नंबर फाइव है, कौमुदी महोत्सव किस ऋतु में मनाया जाता था? ऑप्शन है वसंत ऋतु में, दूसरा ऑप्शन है वर्षा ऋतु में, तीसरा ऑप्शन है ग्रीष्म ऋतु में और चौथा ऑप्शन है शरद ऋतु में। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, शरद ऋतु में। कौमुदी महोत्सव शरद ऋतु में मनाया जाता था। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, क्वेश्चन नंबर छठा है, पटना नगर की पालिका देवी कौन है? ऑप्शन है शीतला देवी, काली, तीसरा ऑप्शन है पटन देवी, चौथा है गौरी। तो इसमें जो राइट आंसर होगा पटन देवी होगा, यानी पटना नगर की जो पालिका देवी है पटन देवी है। Option number C right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन, सातवां प्रश्न है आपका, कौमुदी महोत्सव किसके शासनकाल में मनाया जाता था? ऑप्शन है मुगल वंश के शासनकाल में, गुप्त वंश के शासनकाल में, आंग्ल वंश के शासनकाल में, मौर्य वंश के शासनकाल में। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, गुप्त वंश के शासनकाल में कौमुदी महोत्सव मनाया जाता था। और आज हम लोग जो दुर्गा पूजा मनाते हैं, ठीक उसी प्रकार प्राचीन काल में जो है पटना में कौमुदी महोत्सव मनाया जाता था।
चलिए अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थल कहाँ है? यानी गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ हुआ? पाटलिपुत्र में हुआ था। ऑप्शन नंबर क्या होगा? ए, पाटलिपुत्र में गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ था। और गुरु गोविंद सिंह जो है, गुरु गोविंद सिंह सिख धर्म के दसवें गुरु है। यहाँ से आपका दो क्वेश्चन हो गया कि गुरु गोविंद सिंह सिख धर्म के दसवें गुरु है और गुरु गोविंद सिंह का जन्म पाटलिपुत्र में हुआ था। दो क्वेश्चन देखिए कितना आसान आसान क्वेश्चन है। संस्कृत से आसान कुछ नहीं है, बस आप लोग को पढ़ने की ज़रूरत है, पढ़ाने वाला की ज़रूरत है, इसीलिए आपको संस्कृत हार्ड लगता है। चलिए नम्मा क्वेश्चन है, विश्व को परिभूत करने वाला नगर कौन सा है? यानी विश्व को आकर्षित जो नगर कर रहा है वह पाटलिपुत्र नगर है, जो पाटलिपुत्र वैभवम चैप्टर में वर्णन किया गया इसका। दसवां क्वेश्चन देखिए, दसवां क्वेश्चन है, मेगास्थनीज किसके शासनकाल में पटना आए थे? ऑप्शन ए है अशोक के शासनकाल में, दूसरा ऑप्शन है अशोक मुगल वंश के शासनकाल में, चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में, अंग्रेजों के शासनकाल में। तो इसका आंसर होगा option number C, Chandragupta Maurya के शासनकाल में मेगास्थनीज पटना आए थे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह में आपका क्या क्वेश्चन है देखिए, ये क्वेश्चन है पाटली पाटल पुष्पों की पुतलिका के रचना के आधार पर पटना का कौन सा नाम मिलता है? तो पाटल पुष्पों की रचना के आधार पर पटना का जो नाम है पाटलिपुत्र है। देखिए पाटल यानी पाटली, तो ऑप्शन नंबर सी मैच कर रहा है यहाँ से। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट है, पाटलिपुत्र के नाम से पटना जो है पाटलिपुत्र के नाम से कब प्रसिद्ध हो गया? गुप्त वंश के शासनकाल में, मुगल वंश के शासनकाल में, और दूसरा ऑप्शन है मध्यकाल में, चौथा ऑप्शन है अंग्रेजी शासनकाल में। तो इसमें तीसरा ऑप्शन सी होगा मध्यकाल में। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह, तेरह नंबर क्वेश्चन है पटना कहाँ बसा हुआ है? तो पटना जो है गंगा के तट पर बसा हुआ है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, भगवान बुद्ध का आगमन किस नगरों में बहुतों बार हुआ? तो भगवान बुद्ध का जो आगमन हुआ पाटलिग्राम में हुआ था, ऑप्शन नंबर यहाँ से बी होगा पाटलिग्राम। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, ये आपका क्वेश्चन पंद्रह है, किसके समय में पाटलिपुत्र की रक्षा व्यवस्था और शोभा उत्कृष्ट थी? तो चंद्रगुप्त मौर्य के समय में पाटलिपुत्र की रक्षा उत्कृष्ट थी। देखिए अगला क्वेश्चन, फूलों का अत्यधिक उत्पादन कहाँ होता था? तो प्राचीन काल में जो है फूलों का अत्यधिक उत्पादन पाटलिपुत्र में होता था, ऑप्शन नंबर बी होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पटना का, पटना किस राज्य की राजधानी है? अगला क्वेश्चन है, पटना किस राज्य की राजधानी है? ऑप्शन देखिए, बिहार राज्य की होगा। ऑप्शन नंबर ए होगा, बिहार राज्य की राजधानी पटना है। यह तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, जो बच्चा भी बता सकता है ये। ठीक है, अठारह नंबर क्वेश्चन देखिए, पटना के उत्तर दिशा में कौन नदी बहती है? पटना के उधर उत्तर दिशा में कौन सी नदी बहती है? तो पटना के उत्तर दिशा में गंगा नदी बहती है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, एशिया का सबसे बड़ा पुल किस नदी पर है? तो एशिया का सबसे बड़ा पुल जो है गंगा नदी पर है। क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, गोलघर कहाँ है? तो गोलघर जो है पटना में स्थित है, ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस की ओर। इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या है? देखिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन यार आपका इक्कीस नंबर क्वेश्चन में देखिए बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन बहुत ही आसान क्वेश्चन है। सिख धर्म के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ हुआ? तो पटना में हुआ था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस, मुद्रा राक्षस किनकी रचना है? अश्वघोष, भारवी, विशाखदत्त या माघ की? तो ऑप्शन नंबर सी होगा, विशाखदत्त की रचना है मुद्रा राक्षस। क्वेश्चन नंबर तेईस है, पाट पटना नगर का समृद्ध धार किस वंश के शासनकाल में हुआ था? तो मौर्य वंश के शासनकाल में हुआ था, ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौबीस, किसके समय में किसने अपने संस्मरण में पाटलिपुत्र की रक्षा और शोभा का वर्णन किया है? तो मेगास्थनीज ने कहा था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए, पाटलिपुत्र नगर में क्या प्रसिद्ध है? तो पाटलिपुत्र नगर में गोलघर प्रसिद्ध है, ऑप्शन नंबर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन छब्बीस नंबर देखिए, पटना शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई? इसका ऑप्शन देखिए, पहला है पाटल, दूसरा है पतन, तीसरा है पटन। तो इसका जो राइट आंसर होगा पतन शब्द से पाटलिपुत्र रक्षा की, पाटलिपुत्र शब्द की उत्पत्ति पटन शब्द से हुआ। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, किसने कहा कि पाटलिग्राम महानगर बनेगा? तो भगवान बुद्ध ने कहा था पाटली नगर महानगर बनेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिए, पाटलिग्राम भविष्य में किस नाम से विख्यात हुआ? तो पाटलिपुत्र के नाम से विख्यात हो गया। कवि कवि शिक्षा के रचनाकार कौन है? तो ऑप्शन नंबर बी होगा, यहाँ काव्य मीमांसा होगा। काव्य मीमांसा के जो रचनाकार है राजशेखर महोदय जी है।
क्वेश्चन नंबर तीस है, गंगा नदी के ऊपर पटना में किस सेतु का निर्माण हुआ है? तो महात्मा गांधी सेतु निर्माण हुआ है गंगा नदी के ऊपर अभी भी। अगला क्वेश्चन, काव्यमीमांसा नामक ग्रंथ की रचना किसकी रचना है? काव्यमीमांसा नामक ग्रंथ किसकी रचना है? तो राजशेखर महोदय जी का रचना, ऑप्शन नंबर डी होगा। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, पाटलिपुत्र वैभवम पाठ में किस नगर का वर्णन है? तो पटना नगर का वर्णन है पाटलिपुत्र वैभवम पाठ में। अगला क्वेश्चन, पाटलिपुत्र किस महापुरुष की जननी जन्म स्थल है? तो पाटलिपुत्र जो है गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थल है। ऑप्शन नंबर क्या होगा? सी हो जाएगा। चौंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, चौंतीस नंबर क्वेश्चन क्या है? चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त किस वंश का संस्थापक था? तो चंद्रगुप्त मौर्य जो है मौर्य वंश के संस्थापक थे। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, पुरंदर शब्द का पर्यायवाची है। तो पुरंदर किसका शब्द है? तो इंद्र का ही पुरंदर है। अब इसमें एक भी क्वेश्चन नहीं बचा है, पूरा का पूरा ऑब्जेक्टिव मैं कर लिया हूँ। तो आप लोग जो है इसको रिवीजन करते रहें। अब हम chapter नंबर तीन अलस कथा का वीडियो लेकर आऊँगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।